हाई भच्चों हम फिर आये नई क्लास के साथ नए सवालों के साथ और अच्छे से क्लास को आटेंड कर से रहेंगे साथ साथ क्लास को तो आपका हर सवाल हर एक सांपल सब्सक्राइब के साथ आपका कनेक्शन जोड़ता जाएगा ठीक है बच्छों अब बात करते हैं आज की क्लास की आज की क्लास से पहले आपको पिछली क्लास के बारे में हम यह बताना चाहेंगे कि प्रस्णावली एक दसलब चार के बच्छों 4 सवाल तक हमने को करवा दिये थे। बच्छों इसकात क्या है आज स्कूराद हुम कहां से करेंगे सवाल नंबर आपके पांच के साथ तो बच्चों आप जैसे सवाल नमबर पांच वाँ देख सकते हैं तो सवाल नमबर पांच वाँ बच्चों क्या है यह कह रहा कि प्रसन एक में जो बच्चों आपको मैंने पिछली क्लास में प्रसन वाली का सबसे पहला सवाल कराया था तो यह कह रहा कि पहले सवाल को लो उसमें प्रतेक समुच्चे का सर्विंजिश समुच्चे ग्याद करो तो बच्चों पिछली क्लास में जो हमने सवाल पहला किया था प्रसन वाली एक दसलनव चार का उसमें वतों क्या था उसमें हमने निकाला था उसका यूनियन उसका सभी लन निकाला था यहां क्या निकालना बच्चों उसी सवाल का सरव निष्ट होms का मतलब is intersection जैसे आपको एक हलका सह बताना चाहूंगा यह देखिए बच्चों एक intersection कुछ इस प्रकाह तो होता था यह देखिए आप intersection service में आपको दोनों नाम लिखा रहा हूं कि आपको तुरंत याद आ जाए कि हाँ यह ऐसा हमें बताया गया था पिछली क्लास में बच्चों service का मतलब होता है intersection यह नीचे की तरफ जो आता है और क्या होता था वो समुच्चों का अगर निकालना है क्या होता था दोनों समुच्चों के common अभी अब कॉमन का मतलब जो समुच्चे एक अंदर भी और बी के अंदर भी यहां निकालना है आप देखिए देखो यह जहां मैं तो बच्चों किया क्या क्या है तो पिछली क्लास के सवाल देखेंगे उसमें टाइम लग जाएगा हमारा तो हमने बच्चों वह जो सवाल एक था उसको यहीं पर आपके सामने हमने नोट करके रख दिया है अब यह है कि जो सवाल एक था वह आपका यह था जो आपको मैंने से पिछली क्लास में करवाया था ठीक है यह सवाल तो बच्चों आप इस सवाल को लेकी चलेंगे और इसका हम क्या निकालेंगे दोनों समुच्चों का सर्वनिस्ट मतलब इंटर सैक्शन अब आप यहां देखो यह आपका सवाल नंबर पांच हों है और यह इसका बच्चों फरस्स पार्ट आपको करके बता रहे हैं तो बच्चों फरस्स पार्ट में क्या दे रखा है उस पर ध्यान दो एक्स समुच्चे किसके एकोल दे रखा है बच्चों क्या क्या अव्यवार रहे हैं इसके एक तीन और पांच देख सकते हो वाई हमें क्या दे रखा है बच्चों एक दो और तीन अब हमें क्या निकालना है दोनों समुच्चों का सर्वनिस्ट मतलब इंटर सैक्शन और मै तो होता क्या था इसमें आपको कुछ नी का ना बस दोनों समुच्यों में जो अवियव कॉमन हैं मतलब उभेनिस्ट उनको ले लो बस और कुछ नी काना देखो क्या क्या रहा है आप देखेंगे बच्चो एक और तीन अवियव एक्स में भी आ जो दोनों समुच्यों में कॉमन है तो आपके यां पर आ आता है और उनको नहीं लिए था कहें इंतरसेक्षन में वह आता है जो कॉमन है तो आपका बच्चों फॉरस पार्ट खतम में उसका कितना आएगा एक कॉमा तीन फिनिस आजो आप सेकेंड पार्ट जह एक और क्या आपका intersection B बच्चों क्या निकालने आपको intersection B निकालो बच्चों common अभी कौन-कौन से आ आप देखेंगे बच्चों आप यहां देखिए जो है वो समुच्चे A में आ रहा है यह समुच्चे B में तो यहां तो आपको पता है यह तो आए नहीं आईगा और देखते हैंको क्या क्या आ रहे हैं आप देखिस ए आई O U Eu कुख में तो और देखिए समुच्चे B में है नहीं देखो ए को देखो एक मिलेगा आइए में ना यह कुछ नहीं पर भी अब रहा है तो में तो नहीं और नहीं लेना किसकंब नाजबन नहीं आए जो आपका अब यह चाह 00 में आ रहा है जो आपका क्यों आ तो आपको मैं आद होगा सब्सक्राइब पर शाब और भी और वह दे रहे हैं A और B वो दे रखें समुच्चे निर्मा रूप में आप देख सकते हैं से पिछली क्लास हमारी तो उसमें हमने इसको बच्चों किसमें चेंज किया था रोश्टर फॉर्म में जिसमें कॉमा आता है तो वही समुच्चे बच्चों आपको यहां भी चेंज करना है उसके बाद निकालेंगा इसकां उन्ठर सेक्चन आप यहां देखें गांगे की बच्चों समुच्य यह जो मैं नमबर माने थे क्या माने थे तीन छे नो बारा पंगरा आप डेड़ास लगा लो कोई दिक्कत नहीं है डेड़ास का मतलब इसी प्रगार तीन का गुरज आपका आते रहेगा आगे आओ समुच्चे बी क्या है बच्चो एक संख्या 6 से कम एक प्रकत संख्या है इस में मुझे क्या लेना है इस समुच्चे बी में प्रकत संख्या लेनी है पर 6 से कम होगी अब बच्चो वही वाद अगर मुझे 6 से कम परक्र संख्या लेनी है तो उसकी सुरुआत एक से नहीं होगी एक से होगी ना 1 2 3 4 5 5 तक क्यों आया क्यों कि बच्चों क्या कह रहा है 6 से कम लेनी है तो 5 तक रोग दो एक से लेके 5 तक आपका हो गया अब आप यह देखिए दोनों समुच्य जो आ गए हैं किस फॉर्म में आ गए हैं रोश्टर फॉर्म में आपको मैंने कहा है इंटर सेक्षन यूनियान कुछ भी निकालो बच्चों तो आप उसको इस पर का निकालेंगे ठीक है अब देखिए तो हम यहाँ पर क्या निकालेंगे एंटर सेक्षन बी एंटर सेक्षन बी का मतलब वह जो इन दोनों में कॉमन आ रहा है देखते हैं बच्चों आप 3-3 दोनों में आ रहा है समुच्चे ए और बी में तो बच्चों 3 आ गया बईया और आप चाहों तो देख सकते हो 6-9-12- 15 यहां तो बच्चो आने का मतलब भी नहीं है क्योंकि पांस तक रुका हुआ है और आप देखेंगे जैसे यहां पर बच्चो एक दो चार पांच बी में तो आ रहा है पर एमें नहीं है उसको भी नहीं ले सकते तो कॉमन अभी अब कितना है आपका बच्चो तीन देखो ती और आखेंगे पार्ट और किया थे हमारे जी यह देखो बच्चो एंग इसका चौथ पार फिर आपका पांच हो आ जाएगा तो मैं यहां पर चौथ हआ पार यह कर रहा हूं जैसा आप नहीं हाँ पर देख सकते हैं अब बच्चो फिर क्या हुआ हुआ रहा है कि और एक्स बच्चों देखियो एक से तो बड़ी है च्छे के बरावर या उससे छोटी है अब आप यहां देखो तो आपका ए समुच्चे क्या बनेगा बच्चों एक से बड़ा है मतलब दो से शुरुआत होगी एक से बड़ा है प्राकस अंख्या है तो दो यह तो आएगा के बाद 6 के बरावर है उससे छोटा है तो इसका मतलब कितना आएगा आपका दो तीन चार पांच और शे बच्चों आप देखिए यहां पर ध्यान से 6 क्यों लिया यहां साइन किसका आ रहा है बरावर का इसलिए 6 भी हम इसको लेंगे यहां पर अब आते हैं बच्चों ब आप ध्यान से देख लिए बरावर का साइन आ रहा है नहीं तो 6 और 10 के बीच जो नंबर आएंगे वह हम यहां पर आपको लिखके बताएंगे तो यहां कितने आज आएंगे आपको बताएं है । साथ आट और नौँ सिंपल सी वात है बच्चों च्छे और 10 के बीच एक्कोल का साइन और यह iterations भी दोनों में common अवियब क्या आ रहा है वो देखते हैं बच्चों बैले ठीक है आप यहां देखेंगे बच्चों दो तीन चार पांच छे कोई साव्यब नहीं आ रहा है साथ आट नो एक भी अवियब आपका मैच नहीं कर रहा है कि जो common हो तो बच्चो जब ऐसा होता है कि बहुत कोई सभी अवियब common नहीं आ रहा है तो इसका मतलब क्या बोलते हैं कि उसमें कोई अवियब है ही नहीं मतलब आप इसको ऐसा करें छोड़ दो तो आपको पाता है समुझेंगे sign में मंजलब रहके तो आता ही आता है जो आपको मैंने बताया था अब उसमें कोई अवयाभ है यह नहीं जो common हो जो हमको यहां पर लेने हैं यह नहीं तो क्या करेंगे इसको इतना छोड़ देंगे यह आपको मैंने क्या बताया था इस पूरे की जगा क्या यहाई है फाई का मतलब ऐसा समुच्छ है जो पूरा-पूरा खाली है कोई अब यह नहीं तो आप इसको इस प्रकागर तो हो गया आप कांसर ठीक अब बढ़ते हैं बच्छों आगे मतलब नेक्स पार्ट की तरफ आप देखेंगे बच्छोंनेक्स पार्ट हमारा क्या है उसको देखते हैं पहले मैं एक दो तीन और बी हो हमारा देखेंगर पर वह थखे अब नहीं चौर्टत हैं और दो ती नहीं कुक्छे को आपको पता होगा हो हमारा यहां पर है अब आप यहां देखिए कि एक का इंटरसेक्षन किसके साथ निकालेंगे फाइ के साथ हमको पता है क्या निकालना है इंटरसेक्षन एक इतना है वच्चों आप देखो एक दो तीन एक इतना है एक दो तीन आप देख सकते हैं इंटरसेक्शन आपका यहां आ गया फाई क्या होता है दिख समुच्चे पूरा खाली कोई अब अब नहीं है तो आप थोड़ा समझने के लिए आप इसको ऐसा लगा देखो एक दमबाद के लिए उजाएगी भाई यह ऐसा मना पाहा हो इसका मतलब क्या हुआ शब्रव कोई सा भी अवयव कॉम नहीं है कि जो इसके अंदर भी आ रहा हो इशके अंदर कोरी क्यों है इस लिए मैं आप शोचो कि जब यहां पर हमको बताया को इंटरसेक्शन में कॉम मन अभी अभी अब लेते हैं जो आपको बताया जब उस समुच्चे में कुछ common आय नहीं रहा है तो इसका मतलब यह तो आपका जो हुआ वह तो खाली होगे बच्चों कि यहां पर जो हमारे अब होते हैं common वह तो आयन नहीं रहे एक भी अब अब नहीं आ रहे तो हाली है खाली का मतलब बन रैकेटड बनता है आपका ऐसी और इसका मतलब क्या होता है भाई अब पूरा यह क्या वन गी आपका वाई के को आप नहीं हां दिखेंगे कि एंटर सेक्षन फाई का जो मान आएगा हो कितना जाएगा फाई थो आपको अच्छे से मादन पढ़ गय है ही नहीं तो वो तो खाली का खाली है और खाली का मतलब फाई तो बच्चों आप यह कह सकते हैं कि इसके जो था सवाल पांच मां किसको प्रसन एक सवाल लेने थे हमने सवाल आपको लेकर दिखा दिये हैं और उसका क्या निकाला है बच्चों इंटर सेक्शन अब बढ़ते चाहाँ आगे जड़ा एक से गुपट्रोस किस सवालों डौत सभ्णी सवाल नमा च्छता भी बच्छों किया तेखिए A, B, C, D चार समुच्चे आप देख सकते हैं आपर हमें अलग-लग दे रखें अब आगे क्या हुआ तो निमलिखित ग्याद कीजिए बच्चो अब चार समुच्चे दे रखें और निमलिखित के मान ग्याद करना है पूरा वही काम जो आपने देखोगा पिछली क्लास में यूनियन के लिए आया था अब आपका इंटरसेक्शन के लिए आ गया अब बच्चो शुरुआत करते हैं आप यहाँ देखिए हल तो हम आपको बताए लिख के दिखा देंगे फर्स पार बच्चो देखो फर्स पार्ट आपका क्या है एंटरसेक्शन बी तो बच्चो अब क्या हुआ एंटरसेक्शन बी समुच्चे आपके सामने हैं देखिए कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए आपको ए और बी का निकानला है इंटरसेक्शन देखिए ए और बी का मलग intersection का दोनों के common अवयव जो दोनों में आ रहे हैं देखते हैं कौन-कौन से हैं बच्चों आप ध्यान से देखेंगे साथ नो ग्यारा समुच्चे ए में भी है साथ नो ग्यारा समुच्चे बी में भी है अब तो आपको अच्छे से practice हो गई होगी की लिए ये कौन-कौन सारे में मुच्चे आंपर साथ 911 साथ 911 तो आपका यहां आ साथ 911 सवाल का फर्स पार्ट खतम हो गये रही और कोंन अभी दोखने थे कौन कौन से आtest हैं साथ 90074 ек professionals सेकंड पार्ड क्या है बच्चों देखो बी का निकाल रहा है वह इंटरसेक्शन सी के साथ यहां देखो बी का intersection किसके साथ निकालना है आप देखेंगे C के साथ देखते हैं बच्चों C के साथ क्या आ रहा है बी यह रहा बच्चों समुच्चे C यह रहा है common देखो कौन कौन से हैं कि आप ध्यान से देखिए बच्चों 11 और 13 समुच्चे B में भी है जो साथ साथ पैन के जो हम दिखा रहे हैं 11 तेरा समुच्चे B में आ रहा है और कोई अब यब कामन नहीं यह आप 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 देख सकते हैं अगर मैं साथ नौ की बात करता हूं साथ नौ बी में वहां पर कहां आ रहा है और देना क्या है में दोनों में common तो कौन कौन से होंगे बच्चों 11 और 13 तो यह आपके 11 और 13 जो अभी हैं वह समुच्चे B और C में है तो इसका मतलब बी इंटरसेक्शन सी आपका 11 तेरा आ अब आव अब पर नेक्स क्या है नेक्स't आपका है आप देख सकते हैं A intersection C, intersection D, देखो वहां देखिए क्या है यह आपको A intersection C, intersection D, अ बच्चों देखो आपको पिछली क्लास में मैंने सवाल कराया था वो था आपका Kis पर का Union में आप देख सकते है फिर क्या हुआ था उसमें क्या आये था बच्चों आपको याद होगा यूनियन और तीन आ गए थे समुच्चे ए बी सी बी सी डी कुछ इस परकार तो मैंने क्या तरीका बताया था आपको असान तरीका आपको तुरंट याद आदा जाएगा किनी ही दो को पकर लो बच्चो और मैं तो करूं सुरुआत की ले लो जैसे यहां पर देखो इन दोनों को पहले सौल कर लो मतलब एंटरसेक्शन सी निकाल लो पहले और जो आएगा आंसर उसका इंटरसेक्शन डी के साथ जैसे मैंने किसमे किया था यूनियन में वो यूनियन के लिए था यह आपका भी हम यहां देखेंगे सबसे पहले क्या निकालेंगे ए इसको मैं थोड़ durantता ऑंगे और उन perspectives intersection C देखो आपका पूंप्द का इंटर सैक्षन किसके साथ निकालना है सी के साथ यहां देखिये ध्यान यहां जाएगा आपका één का सी के साथ देखो कौन कौन से आसकते हैं समय तीन पात साथ नौ ए मैं हैं बच्चो सी में नहीं है नहीं आएगा आप देखिए सीधा 11 को बच सी के अंदर भी है दोनों में आ रहा है आपका तो आपका क्या हो जाएगा कॉमन अभी आपका हो गया ग्यारा ठीक इतनी बाद आपकी के लिए अब मैंने क्या बताया इन दोनों का मान निकल गया है इंटरसेक्शन किसके साथ निकालेंगे हम डी के साथ किसके साथ निकालेंगे डी के साथ डी आप यहां से देखिए डी कितना दे रहा को पंदरा और सत्रा मतलब पंदरा आपका यह रहा और बच्चों यह कितना है आपका सत्रा देखो इस समुच्चे में और इस वाले में इन दोनों में बच्चों कॉमन क्या रहा है क जब कॉमन नहीं है तो इसका मतलब क्या है कि वह समुच्चे जो होगा खाली होगा कुछ है नहीं इसमें अभी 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 आपको मैंने क्या बताया तुरंद फाई कर दो भाई कोई अभी अभी है ने कॉमन तुम्हारा फाई हो गया यह बच्चो आपका फर्स सेकंड पार्स मैंने आपको करा दिये हैं बाकी के चौथा पांचवा छटा पार्स हमें और निकाल के बताने हैं ठीक हम लेको फिर क्या कि बच्चों जो हमें समुच्चे सवाल छटे में दे रखे थे कि हम यह बार बार ना देखना बड़े तो मैंने इसको यहां नोट कर लिया ए में इसम אני मैं देखते हैं मैं और इंटर एकशन सी हे एक का इंटरसेक्स और से रगालना सी के साथ तेखो क्या आया घर का ठ एंटर सैक्षन और सी अजी किहा थिकैं deformation को देखो कि इसमें कौन कौन से अखψाए है तो आप हैं देखेंगे देखो 3, 5, 7, 9 A में है, C में यह नहीं आएगा 11 आजाएगा आपका यह यह आपका क्या आगए बच्चो 11 हो गया आपका सवाल खतम ठीक, अब आते हैं बच्चो next पर, उसका next दिखते है next क्या है B intersection D यह आपका क्या है B intersection D ठीक अब अच्चो B intersection D का मतलब B or D के common अवियब कसम उच्चे, देखो B यह रहा, D यह रहा आप देखें कुछ common आ रहा है 7, 9, 11, 13, 15, 17 एक भी अवियब common नहीं है कि जो इसमें भी हो इसमें भी जब common नहीं है तो हम इसको यहां पर लिखी देंगे कितना आपका यहां ग्यारा तेरा का intersection जो निकालना था वो निकालना है किसके साथ 15 और 17 के साथ जैसा यहां पर देख सकते हो simple काम है intersection union होई तुमारा काम चल रहे है चलो यहां पर क्या हौआ कोई भी अभी अभी common नहीं है यह common नहीं है तो आपका समुच्च जो होगा वो खाली है मतलब फाई और उसका मतलब जिक्त समुच्च है सब आपको पतार रखाए अब और नेक्स आप देखेंगे क्या है बच्छों नेक्स जो पार्ट है इसका वो थोड़ा अगर मैं कहूं एक इसने मिक्स करके दे दिया मिक्स का मतलब आप देख सकते हो कि संबी यूनियन सी यह तो है आप देखेंगे हो से अश्वा rocks & English अब सबसे मैं काम और आपको मैंने इंट्रसेक्षण जोनियन की प्रॉबर्टी लिखवाई थी उसका पुरूफ कराया था एक्जाम पनल देन आपको मैंने यह भी कहाया था कि भई आपको अच्छ का अजब भी प्रैकिट आएगा वाच्छो सब्सक्छीर तास्ट क distractions भाल नाफो परेखी पाकरना कि सवाल पूरा पूरा भिलत हो सकता है तो किसको सौल करेंगे सबस्द refresh वाले वामतरव को बस आपको मैं बताएथ आप इससे पिछली वीक क्लास में जब प्रॉपर्टी कर घे थी ब्रैकट वाला सब से पहले अब आप इहां देखो बच्चो ब्रैकर वे सबसे पहले क्या है बी cetera थे क्या करेंगे पहले बी सीर का निकालेंगे यूनियन और जो आएगा उसका इंटरसेक्षन एक साथ तो आप यहां देखो क्या होने वाला है तो बच्चों पहले समुच्चे ए है उसको तो यहां नोट करें लो क्या है वह आपका तीन पांच साथ नो और ग्यारा जैसा आप यहां देख सकते हो यह तो बच्चों समुच्चे एक को मैंने नोट कर लिया कोई दिक्कत नहीं यह भी इंटरसेक्षन यहां लगा दो आप भाईया इंटरसेक्षन है कोई दिक्कत नहीं अब सबसे पहले मान किसका निकालना है हो मान देखो क्या होगा निकालना है आप यहां देखेंगे हमें क्या निकालना आदो बी का यूनियों सी के साथ सब्सक्रण बienda करों और हो जो फूर गें इधर बिके अन्दर भीकली सिके वह एक लिए ушगा जाता है बस यह हो फिक और होता है यूंजियां कर जिकलत अब आप में देखो तो अब यहां देखेंगे B県ने साथ नौ जो है बच्शों देखो है । साय नो समूच्चे में है सीमें नहीं है कोई दिक्कत नी लिखा जाएगा ऐसा निए छोड़ दो लिखा जायां अब आओ आगे 13-13 बी और सी दोनों में आ रहा है तो एक वा लिख जाया तो वच्छों को मैं यहां पर लिख रहा हूं ठीक है आप समझ जाना है इसी के साथ है साथ नो ग्यारा तेरा ठीक है इसी के आगे अब पंदरह की बात करें पंदरह सी में पर डी में नहीं कोई दिक् है यूनियन में सारे अव्याब लिख जाते हैं जो दो वारे इसको एक वाल लिख दो चलो अब आप देखेंगे अब जो हमें क्या करना है कि हमने सबसे बहले किसका मान निकाला ब्रैकिट वाले का मान यह आएगा सवाल देर रखाया आप इसको यहां पर कर लो को दिक्कत तुझसनी अब क्या होगा आप निकालेंगे बच्चो इस पूरे का इंटर सेक्शन इस पूरे के साथ आप मुआ यह पी मुई सकते हो यह पूरा यह पूर्ण संव दो हूं मुझची होग अब दोनने क्वालों के कॉमन और वीया थो तो देखो कौन कौन से आएंगे बच्चों तीन पाच यहां पर नहीं है हटाओ उसको कॉमन नहीं आ रहा साथ नो ग्यारा साथ नो ग्यारा इस समुच्चे में भी आ रहा है जहां मेरा हाथ जा रहा है और इस अले पर कोवन जो आ रहा है वह क्या रहा है आपका साथ नो और ग्यारा और तो कुछ कोंँ नहीं hebat 7 अधियो साथ नो ग्यारा उसाथ नहीं आ रहा है यह आपका सवाल का जो । लीओ को ऐसे किखा टोता हीर आफ यस घ्राष नहीं त्टोर बच्चों यह और पार्स में समझा कि इतने बाट और पार्स जो तो जितने पार्स यह ऋतनी अब तक खतम होगतें अगले पार्ट की तरफ अगला क्या क्का निकालना है देखते हैं अपढ़ें आप आपस का जाएगा सातों पार्स ठीक है बच्चों यह हमारा आगे सातों पार्स क्या निकालना है वो देखो एक इंटर सेक्षन डी के साथ आपके सामने है यहां पर लिखा हुआ है तभी यह बारवा हम पीछे से ना देख पाएं डिरेक्ट सवाल के जो समुच्चे हो यहां पर ने उसको सौल करते हैं बस चलो आओ एका इंटर सेक्षन डी के साथ बच्चों ए यह रहा डी आपका यह रहा इंटर सेक्षन का मुला दोनों के कॉमन आप यहां क्या करेंगे एका इंटर सेक्षन डी के साथ वह देखो चौंट क्या क्या रहा है जैसे हम आपको अब तक रहे हैं बच्चों ए और डी में आप देखेंगे तीन पास साथ नो गया रहा कहीं पर नहीं है भाईया डी के साथ कोई भी अविश्या आप मैच नहीं खा रहा है जो दोनों में हो दोनों में कॉमन हो तो नहीं खाया कर मैच तो इसका मतलब उच्चों फीस को या तो आप ऐसा कर दो और आपको मैंने बताया है आप ऐसा कर दो पर मोस्ट ली क्या लिखा जाता है आपको तो यह फाई करके तो इतना करने के के अज़ देखते हैं कि क्या कि क्या नीकालना है एंटरसेक्षण बी यूनियन डी है कि मैं सेहां क्या निकालना है भी यूनियों और दी बच्चो फीर बात देखो ड्रेक्ट आ गया अगया देखो चहां आएगा सबसे पेहला काम यह कि आपको उसको करना है कि यह कुछ भी है कि वह हमने पहले करें कि हाँ पर लिख दिया और जो आता है उसके बाहर उसको आप कोई मतलब नहीं है पर सबसे पहला काम ब्रैकेट कमान सॉल्ट करेंगे तो बच्चों दो एक अमान तो लिख दो उसमें कोई कोई दिखकत नहीं है कि यह कमान ने लिखे रहें कितना आपका है तीन पांच साथ और नो एक और आपका ग्यारा आप देख सकते हैं एक अमान मैं लिख दिया भी ठीक पर सॉल्ट किसको करूंगा मैं बी यूनियन डी को और इंटरसेक्शन आप देख सकते हैं बच्चों यह डी यह रहा यूनियन का मतलब दोनों की अभियव आएंगे चाहिए बी हो डी हो कुछ भी और जो दो वार रहे हो एक बार बार इसलिए कहते रहते हैं कि आप एकदम उसको दिमाग में फिक्स कर लें चलो तो आप यहां देखी बच्चों साथ नो ग्यारा तेरा इसमें नह साथ नो ग्यारा तेरा इसी के आ गया है जैसे हम आपको बोल रहे हैं साथ नो ग्यारा तेरा फिसके बाद क्या आ जाएगा बच्चों पंदरा सत्रा मतलब पंदरा कॉमा सत्रा यहां को गया बंद ठीक नॉमल सी बात थी एंटरसेक्शन एवें कोई छिरिखानी नहीं कि हमने एको रख दिया वैसे के वैसी और बी यूनियन डी बीडी हों से पता थे उसका वो निकाल लिया यूनियन जैसा आपको हमने करके बताया है अब क्या अधेमें इस समुच्चे का निकालना है बच्चो इंटरसेक्सन इस पूरे के साथ देखिए आप इंटरसेक्शन का मैं कोमन देखो आप बताओ कौन कौं कौन से अब इसमें आभी आवाज आएँगे आपके तो आप ध्यान से देखना बच्छो इस समुच्चे में भी आ रहे हैं और आपके और निया रहा है, आपज और सो टेक कर अजोी होई है सो साथ और इंड़ां तीन पाश यहां पर है तेंके से निए तो सफ्यूद ओ जिर्षेथ बचुन अपर आ करूं get no share कर दोनुब कम औन वह इंटरसेक्षा पर इसे के साथ आपका आठ्मा फार्स खतDr. अब मुश्चो कहां पर अगले पार्ट क्या है आपका नौ पार्ट का सकते हो उसमें क्या है पहले हो तो देख लें ज़िए कि यह कह रहा है एंटर सेक्शन भी ध्यान से देखो बच्चों अभी कितने होता है ब्रेकिट की बात ब्रेकिट लगा दिया फिर intersection B Union C मतलब यह क्या है बैसको नोट करेंगे हम A intersection B और intersection किसके साथ हो intersection आपका आ रहा है B Union C के साथ ठीक सवाल यही आप दे सकते हो A intersection B intersection B Union C ठीक करना क्या है बैके यहाँ एक पर नहीं आ रहा है दोनों पर आ रहा है तो इसका मतलब आप इसको भी नकालेंगे पहले किसको A intersection B को निकालेंगे सबसे पहले और फिर किसको निकालेंगे B Union C जहां-जहां करना है और हुटी यह कीफ सबस्ते पहले को मैं इस से पहले हुश को आप यहां पर यहां पर आप यहां पर देखेंगे कि A intersection B मतलब A और B का intersection मतलब दोनों समुच्चों के common अभियम देख कौन कौन सा आएंगे बच्चो साथ नौ ग्यारा देखो दोनों में साथ नौ ग्यारा कि A में भी आ रहा है और B में भी तो आपका कि साथ नौ और ग्यारा आ गिया ए इंटरसेक्शन भी देख सकते हो कि यहां साइन किसका आ रहा है बीच में ब्रैकेट के इंटरसेक्शन का उसको लगा दो कोई दिक्कत नहीं भाईया अब क्या करेंगे बी का यूनियन सी के साथ है बी का यूनियन आपको देखना है कि ब्रैकेट वाला मान किसमें आ रहा है इंटरसेक्शन में यूनियन में बी का बच्चो यूनियन देखो जहां मैं पैन दिखा रहा हूं सी के साथ और यूनियन में का आते हैं सारे अवयवाद आते हैं दो वाल को एक वाल लिखेंगे चलो आओ ग्यारा तेरा ग्यारा तेरा दोनों में आ रहा है पर लिखेंगे इसको एक बार भईया मैंने एक बार लिख दिया देखो साथ नौ तो आ नहीं था ग्यारा तेरा ग्यारा तेरा दोनों में है तो हमने इसको एक भाब लिखा जैसा आँको बता हैं यूनियन में एक रहते हैं मतलब यह किसका मान है एंटर सेक्षन बी का वी यूनियन सी का मान किया है जो आपको हमने अभी निकाल के बताया इतना होगा इसको निकाला जो प्रैकिट में जो हम आपको कह रहे हैं बार बार अब क्या होगा इन दोनों समुच्चियों का एक यह एक दूसरा जो भी आया है इन दोनों का निकाले हैं हमें क्या इंटर सेक्षन अब आप यहां देखिए दोनों का इंटर सेक्षन काला का मालव को मंन अभी अब 59 1129 संुभसई अर्फवर आ समुच्चियोंस्य में होALI अपको बढ़ते हैं अगले फार्स की तरफ आंखरी पार्ट आप भी कह सकते हुँ यहाँ वो क्या है आपका पर देख लिए हैं मिया किया कि A union D ब्रैकट में उसका इंटर सेक्षन बी यूनियन से के साथ तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या है कि A union B और इंटरसेक्षर में आपका कितना रहा है बी यूनियन सी तो बच्चों फिर वही बात देखो भूलो ना उस बात को कि क्या बताया था मैं अच्छे से इसको माइनड में इसको फिक्स कर लो अच्छे तरीके से बस पॉइंट वाद कही जा रही है तो सबसे पहले किसका मान एउनियन डी उसका मान निकालेंगे देखो कहां पर है वह यह याऔर डी का यूनियन देखो यह यह रहा डी यह रह यूनिया निकालेंगे तो दोनों तीन पांच साथ नो ग्यारा समुच्चे ए में पर डी में नहीं है तो मैंने क्या बताया लिखे जाते हैं यह यह तो अंतर यूनियन में जो दो वाला आता है इसको एक वाली लिखते हैं बांगी तो अभी आएंगे आएंगे तो आपका कितना होगे यहां पर तीन पांस साथ नो और 11 देखो अब क्या होगा एकर यून्यर डी के साथ बढरना है वहां आ रहा हैं का पंद्रह सत्रा अब 15 तरह डेखो डी मैंपर ए में तो नहीं हें तो भी आपको बता है लिखना है हमें तो यह चीज़ आपको अच्छे से मालूम पढ़ गई होगी यूनियन में सारे विवात हैं उन दोनों समुझ्चियों के बस अब बच्चों इंटरसेक्शन का साइन यहां लगाओ अब क्या निकालेंगे ब्रैकिट में बी यूनियन सी कहा है देखो बी और सी का यूनियन देखो चलो उसमें क्या क्या है का आपका सुरुवात साथ नौ बी में है भाईया साथ नौ सी में नहीं है कोई दिक्कत नहीं लेना तो है आपको बताए 11 13 11 13 दोनों में आ रहा है तो इसका मतलब एक बार 11 13 अब आगे देखते हैं बच्चों 15 C में है पर B में नहीं है कोई दिक्कत नहीं वह भी लिया जाएगा आपको बता है बस तो यह आप देखेंगे बच्चों यह जो आया है तो मैं जहाँ पर करता हूं उसको डिनोड करने के लिए कि मैं इस पूरे कमान यह आया है दूसरे वाले कमान यह आया है अब इन दोनों समुच्च्चों के जो अभी अब आए हैं उनका हमें क्याने कान लें इंटरसेक्शन मतलब कॉमन अब आप यहां देखिए कॉमन कौन कौन से आएंगे साथ नौ और ग्यारा आप और भी चेक करो देखो तसलिस साथ नौ ग्यारा साथ नौ ग्यारा पंदरा कुछ चेक करें पंदरा आ रहा है तो आपको होता है यहां पंदरा भी लेंगे टिक यह तो होता है कॉमन में सत्रा देखे तो सत्रा यहां पर कहीं नहीं है टिक और बचौ आप देखो गे तो उसमें 13 की बात करूं चलो 13 इस समुच्चे में पर 13 यहां बनी आ रहा है तो कॉमन कौन कौन से आगए आपके साथ नौ ग्यारा पंदरा साथ नौ ग्यारा पं सब्सक्राइब प्रस्णावली जब से शुरू होई है इसे पिछली क्लास में और हमने आज भी सवाल करा है सारी के सारे सवाल कहां से इंटर से यूनियन वहीं सर्वनिष्ण आपका सम्मिलन जो हिंदी में बोलते हैं आपको मैंने बताया था इंगलिस में अच्छे त्यारी करो तो बच्चों इसमें अगला सवाल और देखते हैं कि अगला सावल में क्या दे रखाए ठीक है देखो वच्चों सवाल आपका साथ हम आप यह कह सकते हैं हमें सावाल का काम करके बताना पड़ेगा आप देखो सवाल साथ हमें जो है वह क्या ओन कि अपने एक पॉइंट नोड की एक बीसी वीडि क्या पॉइंट कि जो बच्चों में चारों समुच्चे दे रखें किसमें दे रखें समुच्चे निर्मा रूप में है देखो एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब त्थिक क्या करना होगा मैं सबसी पेले चारों समूच्चों को किसमें बनाएंगे बच्चों रोस्टर फॉम में जिसमें कॉमा आता है सब आपको अच्छे से करा रहा है देखो तो मैं अब डिरेक्ट यहां पर इसको किसमें चेंज करने वाला हूं रोश्ट्राइफ फॉम में देखो पहले तो यह आपका सवाल साथ हुआ है तो सबसे पहला जो है बच्चों ए ठीक है यह एक प्रकत संख्या है मतलब यहां पर जो हमें कह रहा है कि एक्स क्या है एक प्रकत संख्या है अब प्रकत संख्या का मतलब सुरुवात कहां से होती है एक से कहीं इसने बता रहा है कि सौ तक लेनी यह बीस तक पचास तक नहीं तो एक से आप देखे दो तीन चार पांच लगा दो देखो इस परकार एक दो तीन चार पांच और बच्चों यह वह बताओ यह समुच्च्च जो है किस वर्म में आ गया रोश्टर रोश्टर में क्या आता है कॉमा यह कॉमा में चेंज कर दिया सबसे पहला काम आप समुच्च एक्स एक सम पारकर संख्या कौस्थ यहां पर आपको एक्स तो लेना पर क्लेदा पर क्या मैं सम क्या करेंगे को आप यहां क्या करेंगे। को प्राक्त संख्या तो सम में तो आएगा वाक का दो चार आड को वालकर मतलब लooked संख्या चलती जाएंगी अब आगे आओ सिखी आपका है विस रेक यह विसम प्राकट-संख्या है एक तीन पात साथ डैड़ेस यह तो और बच्चों सम्में दो चार्च है आर्टास बारा चौदा चलते आएगा विसम में एक तीन पात साथ नौ जो भी आपको बता है चौथा क्या है डी में समुच्चे के रहे एक सदैड एक से एक अभाज्य संख्या है यहाँ पर डी में जो हम समुच्चे दे रहे एक स्क्या और आपको हमने यह बता भी रखा था देखो सब पिछली बाते हैं पिछली किलासों की बाते हैं अभाज्य संख्या बच्चों वह होती है जो बस अपने आप से ही डिवाइड होगी अपने आप से इसका भाग पूरा बोला जाएगा और किसी आउसे नहीं आ सकता कौन कौन से संख्या होंगी दो तीन पाथ साथ आपका ग्यारा तेरा ठीक है तो यहां पर सुरुआत किस से हो जाएगी जैसाप की दो तीन पाथ साथ एक और वह चुछों में ले लेता है इसमें 11 और डैटडेस तो हमको यह प बी में समारी हैं सी में आपके क्या रही हैं विसम आरी हैं और डी में क्या हैं अबहाज है मतलब दो तीन पासाद 11 तेरा सत्रा जो भी वच्चों ठीक है जो अपने आप से डिवाइड होता है उसको बहुत है इतना क्या था इस पूरे सवाल को मैंने यह बना दिया अब आप देखिए क्यों कहा था मैं समुच्चे निर्मारूप को इसमें लिखो रोश्टर अब यह सवाल क्या बन गया पहला वाला कुछ भी निकाल लो वहीं कुछ भी आओ जड़ा फर्स पार पर आदेखिए इसका फर्स पार निकालते हैं बच्चों फर्स पार्ट गया का एäg इंटरसेक्शन भी देखते हैं क्या एं gast इंटरसेक्शन हममी में आता है बच्चों इंटरस्चर शेल्व क्या कॉन fine कॉन से आएँगे आप देखिये बच्究 एंट्र सेटेंट भी आप पता है अबना टो कॉमा जो डोनों संक्ष्ची में आ रहे हूं दो इसमें बीए दो इसमें भी आ तो आप यहां बच्को कितना ऐगा 4 यहांब यहां बीए है चार है यह प्राकत संक्यां है appliances पांस तक रुकेगी चलती जाएगी आपकी छह साथ आठ नो तो इसका मुतला इसके आगे छह भी आएगा छह और छह यह आप कहा रहा है छह के बाद साथ आएगा आठ आएगा आठ और आठ यह कर दो बच्चो डैडेस कि भाईया इसके इंट्रसेक्शन में वही अव्यव आएंगे जो कॉमन है कॉमन कौन कौन से आ रहे हैं बच्चो सुरुवाद कि स्योडियस की दो चार आएगा छे आर दस मतलब सारे साथ नंबर कैसा आएगे आपके समसंखिया तो कि एक को देखे एक पर है बीमर का है नहीं आएगा पर जो स आफ्स, आल दकना दस और दस करें कि आप उतना छोड़ कि यह आप संसंखिया आएगी आ ल कि दूसरा तक क्या है आपका करते एंटेस एक अजमी है बच्चो क्या करें गें एक इंट्रेशक्शन किसके साथ सी के साथ अब आप यहां देखो具 इंटेस है बच्चों दो इसमें है इसमें नहीं है तीन आ रहा है मतलब एक तीन फिर बच्चों पांच पांच कि आपको बता है यह आगी जाएगा शह साथ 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 अब आप समझ गए कि जब सम की बात आई एंटरसेक्शन भी तो सम नंबर आ है वह चेक करके कॉमन आपको बता है और जब एक सी के साथ निकाला है तो अब यह कौन से आ रहे हैं एक तीन पांच साथ मतलब विसम कि ठीक कॉमन लो और उसको जितने कॉमन आप ले सकते हो तीन चाहर कर दो इसी परकार कि तीसरा पार्ट क्या है देखो कि तीसरा पार्ट इसका रहा है बच्चों एंटरसेक्षण डी एक का इंटरसेक्षण डी के साथ कॉमन अभी है दो और दो आ रहा है आपका ठीक हो का दो बच्चो आगे है टीन पांच यहां हमको बता है आगे तक जाएंगे साथ भी आएगा तिन पांस आगे और जाएंगे तो जिया रहे गई ए इसका मतलब क्या हुँ आपका दो तो आई रहे रहे हैं दो तो रहे हैं बागी क्या है का आ睡覺 Net तेरा डैट डैस कॉमन क्या छूड़ गया आपका चार छे आठ दस ए में तो है पर डी में नहीं है कॉमन नहीं तो उसको छोड़ देंगे तो कौन-कौन से आगए आपके दो तीन पास साथ ग्यारा जो इसमें कॉमन हमारे चलते जाएंगे और डी में अब अच्छो बात करते चौतह वाले पार्ट कि चौतह बाट किया है आपका लिए आपका अब ऑट सेथे गया वे इंटर सेक्षन से जैसा आप पर देख सकते हैं यह हमारा चौतह बाट है बी का हैं पर दिख सेक्शा के साथ कहां आपका ध्यान जाएगा बशुक्ण की तरफ बश्कोंख बश्य म और मुखंप में common क्या सकते है कुछ भी नहीं आएगा कुछ भी नहीं आएगा तो उसका मतलब आपको बता है था नहीं आ रहे हैं तो खाली होगे समख्ये तो 5 अब एलएखे इन क्या थैइन इस सेक्षण डी और ये क्या रहा है यह कि इस संदी इसको भी देखते देखो बच्चो एक ही आघर अब यह सकते हैं 2-2 कि इसम नंबर नहीं और यहां कैसे नंबर आएंगे आपके अलग जैसे कि वाका दो आ रहा है जो दोनों में है बागी मैंने क्या बताया 468 और अपर यह आ कहां ंखर यह कहां रहे है क्जी स्कौन आदे वह आपका वह व कौन सा है दो आगे बढ़़ ip यह यह आपका है कौन सा नेक्स पार्ट हमारा c का intersection बच्चों किसके साथ d के साथ देखो यह तो है next part c का intersection d के साथ अब देखते है c और d का है बच्चों यह रहा आपका c ये हैं आपका d कौमन छार्ट करते हैं बच्चों आप यहां देखेंगे एक तीन पाथ साथ एक जो नमबर है बच्चो सी में तो है पर यहां नहीं है डी में नहीं लेंगे तीन पाथ साथ तीन पाथ साथ इसके बच्चो आगे नमबर और क्या आएगा तीन पाथ साथ नो ठीक फिर आपका हो आएगा ग्यारा आएगा 13 आएगा क्योंकि यह आप देखिने किसका समुच्चे था यहां से किसका था विसम का तो विसम में तब भी तो आया एक तीन पास साथ नो ग्यारा तेरा सत्रा इकिस जो है और यहां पर नंबर आप देखोगे दो तो है अब आज जिसंग्या दो होती है तीन पास साथ 11 आपका तेरह आजाएगा आपका सत्रह आजाएगा ठीक है यह बच्को सारे नंबर इसमें अएंगे इस परकार है तो हम क्या करेंगे देखो टीन मच्चों हमें किसका निकालना है सी और डी कहां एक और दो तो नहीं आएंगे कोई एक में दूसरे में तीन पांच आद्यके साथ सांथ साथ भी आएगा आपका यहां आपका 11 भी आएगा यह 11 विसम चंख्या और 11 आपका अभग When introduced बार चो 13 आपका विसम संख्या है यह आपको आपका 13 भी आ जाएगा अब अब ईक बार नोट नाभ बहुत में बात है बहुत में माते हैं क्या विसम संख्या है या या वर एक तीन पास साथ आपका नौ आ जाएगा ग्यारा आ तीरा आजाएगा ठीक है यहाँ पर अभाज्य संख्या है अभाज्य संख्या क्या बताए आपको जो अपने से टिवैड होगी को जो बच्चों 15 होगा नपंदरा वह आपकी अभाजी संख्या नहीं है क्योंकि पंदरा आपका तीन से भी डिवाइड हो जाएगा और पांच से भी तो आपका अभाजी संख्या नहीं हो आप अपने अपसे इसका मतलब आप यह कहते हैं कि यहां पर अगर यह विसम है तो जो 15 होगा बच्चों 15 यहां तो आएका पर पंधरा यहां नहीं आएगा मनलग पंदरा आपका कॉमन नहीं है तो आपके, अब याफ किस प्रकार आएंगे, जो आपके एक प्रकास से अभ़ाजे हैं, आप देख सकते हो, तीन, पाद, साथ, ग्यारा, तेरा, तो बच्चों, अभ़ाजे संखेयां, तेरा के भाद कौन से होगी आपकी? सत्रा और क्या होगी आपकी उन्निस और साथ साथ आप एक बात नोट करो ये भी नोट करो कि सत्रा क्या विसम संख्या नहीं है है उन्निस क्या विसम संख्या नहीं है है पर वो साथ साथ आपकी अभाज्ये भी है देखो एक भाव मैं और केना चाऊंगा क्योंकि यहां पर सी समच्च है विसम का है विसम हमको बताए है बच्चों 15 आएगा पर 15 को हम यहां नहीं ले सकते है क्योंकि यहां ले लिया मैंने क्योंकि सी है अभाज्य पंद्रा को लिए तो पंद्रा आपका भाज्य नहीं होता है इसका मतलब क्या हुआ पंद्रा जो है आपका वह इसमें इसमें कॉमन नहीं आएगा तो कॉमन कॉमन से अभी आवारे एक प्रकास ध्यान दो 3 5 7 11 13 17 इसी प्रकार तेज वह नमबर आ कॉमन बच्चों जो आपकी अभाज्य है इसमात का विश्य ध्यान अकनाब ठीक आगी बढ़ते हैं बच्चों क्या दे रखाय और तो बच्चों अब ऐसा करेंगे इस क्लास को मैं यहीं समाप्त करता हूं आप से मिलूंगा नए क्लास में और नए सवालों के साथ सवाल करेंगे नए क्लास में तब तक ओके और टेक केर